अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel Sania in the kitchen. आज हम बनाएंगे मिनी पिज़्ज़ा की रेसिपी, वो भी विदाउट ओवन के। सबसे पहले मिनी पिज़्ज़ा के लिए डो को तैयार करेंगे। उसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, दो कप मैदा, तीन टीस्पून चीनी, दो टीस्पून यीस्ट, एक टीस्पून नमक, दो टेबलस्पून ऑयल और आधा कप दूध ले लेंगे। सबसे पहले एक बोल में मैदा डालेंगे। अब इसमें यीस्ट डालेंगे, चीनी डालेंगे और नमक डाल देंगे। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। अब बाकी का बचा हुआ दूध डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसको हाथ की मदद से कंबाइन करेंगे। अब इसमें ऑयल डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिला लेंगे। थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और 10 मिनट तक इसको अच्छी तरह गूंद लेंगे। डो को हमने गूंद लिया है। अब इसका पेड़ा बना लेंगे। एक बोल लेंगे, इसको ऑयल से ग्रीस करेंगे। डो को इसमें रख देंगे। इसको ऊपर से कवर करके एक घंटे के लिए रखेंगे। अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। उसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, आधा किलो Boneless Chicken लेंगे, इसको क्यूब्स में काट लेंगे। दो टेबलस्पून दही, एक टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, टेस्ट के मुताबिक नमक, एक टीस्पून लहसुन पाउडर, एक टीस्पून tikka masala और एक टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। सबसे पहले एक बोल में चिकन डालेंगे। अब इसमें दही डालेंगे, कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, tikka masala और लहसुन पाउडर डालेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे और ऑयल डाल देंगे। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे।
अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब इसको ऊपर से कवर करके एक घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। अब हम Pizza Sauce रेडी कर लेंगे। उसके लिए जो हम चीज़ें ले रहे हैं, Ketchup 1/2 कप, कुटी हुई लाल मिर्च 1 टेबल स्पून, लहसुन बारीक चॉप्ड किया हुआ 1 टेबल स्पून, Oregano 1 टीस्पून और नमक 1 टीस्पून ले लेंगे। सबसे पहले Ketchup में कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे, बारीक चॉप्ड किया हुआ लहसुन डालेंगे और Oregano डाल देंगे। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। Pizza Sauce रेडी है। एक घंटा हो चुका है। जो हमने Chicken Marination किया था उसको पका लेंगे। एक पैन में 2 टेबल स्पून Oil डालेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे। इसमें मैरिनेट किया हुआ Chicken डाल देंगे। अब इसको हाई फ्लेम पे 10 मिनट तक पकाएंगे। 5 मिनट के लिए इसको ऊपर से कवर करके पकाएंगे। 5 मिनट हो चुके हैं। अब इसको चेक कर लेंगे। इसको अच्छी तरह हिलाएंगे। Chicken पक चुका है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। माशाल्लाह डो अच्छी तरह से राइज हो चुकी है। अब इसको बोल में से निकाल लेंगे। थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। इस पे डो को रखेंगे। हाथ की मदद से प्रेस करेंगे और इसे बेल लेंगे। इसे हम अच्छी तरह से बेल लेंगे। इसे हम थोड़ा मोटा बेलेंगे। डो को हमने बेल लिया है। अब ढक्कन की हेल्प से इसकी कटिंग करेंगे। इसी तरह हम सारी काट लेंगे। एक्स्ट्रा डो को हम उठा लेंगे। इसका दोबारा पेड़ा बनाएंगे और इसे बेल लेंगे। अब इनको हम तवे पे पका लेंगे। इसी तरह हम सारी तवे पे डालेंगे।
अब हम फॉक से निशान लगाएंगे ताकि ये ज़्यादा फूले ना। इनको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। एक साइड पक चुकी है, अब इनकी साइड को चेंज करेंगे। इसी तरह हम दूसरी साइड को भी पका लेंगे। दोनों साइड से अच्छी तरह से पक चुकी हैं। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इनको उठा लेंगे। मिनी पिज़्ज़ा के लिए सारी चीज़ें तैयार हैं। ये जो हमने मिनी पिज़्ज़ा ब्रेड बनाए थे, Pizza Sauce रेडी किया था। 200 ग्राम पिज़्ज़ा चीज़ लेंगे, एक स्लाइस में कटा हुआ टमाटर, एक स्मॉल साइज़ का स्लाइस में कटा हुआ प्याज, एक टेबलस्पून ब्लैक ओलिव्स, एक टेबलस्पून ग्रीन ओलिव्स, हस्ब ज़रूरत Oregano, एक स्लाइस में कटी हुई शिमला मिर्च, जो हमने चिकन रेडी किया था वो ले लेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें मिनी पिज़्ज़ा ब्रेड्स रख देंगे। इस पर Pizza Sauce लगाएंगे। इसके ऊपर थोड़ी सी पिज़्ज़ा चीज़ लगाएंगे। अब इस पर शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज लगा देंगे। अब इस पर चिकन लगाएंगे, ब्लैक ओलिव्स लगाएंगे, ग्रीन ओलिव्स लगाएंगे और ऊपर दोबारा चीज़ लगा देंगे। लास्ट में इस पर Oregano स्प्रिंकल करेंगे। इसी तरह हम सारे रेडी कर लेंगे। इस पर Pizza Sauce लगाएंगे। थोड़ी सी चीज़ लगाएंगे। अब इस पर टमाटर लगाएंगे, शिमला मिर्च लगाएंगे और प्याज लगा देंगे। अब इस पर चिकन लगाएंगे, थोड़ी सी चीज़ लगाएंगे। ब्लैक ओलिव्स लगाएंगे और ग्रीन ओलिव्स लगा देंगे। लास्ट में इस पर Oregano स्प्रिंकल करेंगे। इसी तरह बाकी भी तैयार कर लेंगे। इनको लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ऊपर से कवर करके पकाएंगे। मिनी पिज़्ज़ा रेडी हैं। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इनको डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार बगैर ओवन के मिनी पिज़्ज़ा तैयार हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे हो तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।